यदि बक्त के मन को दुग्द की भादी निर्मन ना बनाएं यर्पन यर्पन यर्ट्स है क्योंकि इस अंसार में नजाने कितने ही शिशू केवल इस भूग से अकाल मृत्यों को प्राव जब तक इस संसार में कोई भी शिशू भूखा है समझ लोग कि मैं भूखा और मेरी शुधा तभी शान्त होगी जब उस ने राश्रित शिशू को आहार मिलेगा जब तक इस संसार में कोई भी जीव व्यतित है समझ लोग कि मैं व्यतित हूँ जब तक संसार में अन्याय और भेद भाव है ये समझ लोग में प्रती पल पेड़े तो संसार की शान्ति में ही मेरे मन की शान्ति पंच महाभूतों का महाभाग है जब जल द्वारा मेरे अभी शेक्स जीवन दाए जल की अब मानना नहीं होती है क्या ये जल का सरोत्तम उपियोग है क्या श्रद्धा और विश्वास को प्रकट करने के जल का अर्पन वर्याप्त है क्या निर्जल पूजा करने से मैं मन की भावनाओं को महत्व नहीं दोगा जल आत्मा की सजीवनी है असंग के मनुष्व जीव जन दो जल क्या भाव में जीवित रहने के लिए विवश रहते न जाने कितने व्यक्ति जल की एक बून के लिए तिरशित रहते हैं ऐसे मैं जब नदी की भावती जल मुझ पर अर्पित किया जाए मुझे पीडा होती है जल शरीर का संचालक है यदि मेरे भक्ते से जीवन सुरक्षाहे द्वार्पित करेंगे मैं तब भी मदद होनोंगा पेल पत्त्र मुझे रती प्रिया है ये मेरा संताप हरते है ददूरा मुझे प्रिया है ये मुझे शांती दिता है कि तु यदि संसार शांती का युद्ध शेत्र बना रहेगा मेरे स्वजनों के बीच सरे महायुद छिड़ा रहेगा तो मात्र ददूरा और बेल पत्र अर्पित करने से मेरे मन को शांती कैसे मिल जाएगे मेरी पूजा संपन्न कैसे हो जाएगे उपासना में यदि मेरे जैसे हो जाने का भाव है तो मेरी सच्छी उपासना है यदि उपासना का भाव मेरे लुब और मेरे समीब आने की कामना है तो सच्छी पूजा और भावना है तुम मन में स्वरन कराओं मैं सुनता हूँ तुम मन में मुझे बुकारो मैं आता हूँ मुझे कुछ नहीं चाहे यदि तुम मन को शिवमय बनाते हैं तो वही मेरा शांती से परिपोर्न कहलाश हूँ वही मेरी सुन्दल काश है वही मेरी उच्जैनी है कौन सी विदि कैसी विदि अपने आप से पूछो कि पूजा का अर्थ क्या है पूजा तो केवल एक माध्यम है मुझे तक पहुँचने का मुझे से जुड़ने का मुझे से एक होने का किन्तु जो मुझे ही विभाजित करते हो मुझे से एक कैसे हो सकता है कैसे जुड़ सकता है जो अपनी भक्ती के मार्ग को औरों के मार्ग से श्रेष्ट समझे उसकी पूजा में सदय वहंकार वित्यमानों का पूजा करने के लिए श्रेष्ट दाका लें समानिता का भाव और श्रक्त समानिता के वलून में ही आ सकते जिनका मन अपने आराध्य के प्रदी समर्पित किया पूजा साथनों पर आशित सामग्री पर आशित विधी पर आशित क्या भक्त के भाव पर उनके विचारों अभर यदि पूजा करते समय यक्ति को ये स्मर्ण रह कि वो कितनी श्रत दा कितने समर्प Wen और कितनी भव्यतार से पूजा कर रहा, तो वो पूजा नहीं, जिस व्यक्ति के मन में ये विचार हो, कि उसके पास पूजा के परियाप्त साधन नहीं, तो पूजा उसकी भी सच्ची नहीं होती है। हूजा तो केवल वही सच्ची है, जब भग्त के मन में अराथ्य के अतिरिक्त कोई विचार ना, कोई संकोच ना, भग्त कोई अनुभूती हो कि वो अपने अराथ्य से पिधक नहीं, उसके अराथ्य उससे पिधक नहीं। और जो भक्त ऐसा सोचेगा, वो वक्ति के अन्यमार्गों का भी सम्मान करेगा। मुझे पाने के लिए किसी और व्यक्ति को माध्यम बनाने के आवशक्ता नहीं। क्योंकि भक्त मुझे अपने मन की पवित्रता से प्राप्त कर सकता। यदि भक्त का मन ही निश्चल नहीं, तो किसी और के माध्यम हो जाने से वो कैसे संभव हो जाएगा। और यदि मन पवित्र है, तो फिर माध्यम के आवशक्ता ही क्यों। मेरी प्रार्थना करने के लिए प्रेम पून हरदय चाहे। ऐसा हरदय जो जीवन के प्रत्य किशन प्रेम पून रहे। और ये तब ही संभव है जब व्यक्ति सबसे पहले अपने आप से प्रेम करना सीखे। अपने आप से चुड़ना सीखे। जब तक व्यक्ति को अपने मन में वित्यमान दिव्यता की पहचान नहीं थी। वो दोसरों में भी उस दिव्यता को नहीं देख सकता।